omsanti. आज आप सबके सामने प्रस्तुत है Kolkata की brahmakumari Rukmani Behan का सत्य अनुभव। अगर आपको यह अनुभव पसंद आए तो कृपया इसे औरों के साथ भी ज़रूर शेयर करें, क्योंकि परमात्मा का सत्य अनुभव हमें उनसे और भी करीब से जोड़ देता है और हमारा विश्वास भी बहुत बढ़ जाता है। इस चैनल पर दिखाया गया एक भी अनुभव झूठा नहीं है, क्योंकि बहुत से लोग कमेंट बॉक्स में इसकी सत्यता पर प्रश्न करते हैं। अगर आपको परमात्मा पर विश्वास है तो यकीन करें कि यह सभी अनुभव सत्य हैं और हमारी यही सेवा है कि हम परमात्म प्रत्यक्षता में अपना सहयोग दें। अगर आपके भी अपने कोई परमात्मा के साथ के सत्य अनुभव हैं जो आप हम सभी के साथ साझा करना चाहते हैं तो कृपया स्क्रीन पर दिखाए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपना अनुभव हमें भेज सकते हैं। अब आपके सामने प्रस्तुत है रुक्मणी बहन का स्वकथित अनुभव। जब मेरी माताजी प्रजापिता brahmakumari ईश्वरीय विश्वविद्यालय से जुड़ी तो मैं भी उनकी उंगली पकड़कर जाने लगी। मैं छोटी बच्ची थी। माताजी को सुबह शाम योग करते देखकर मैं भी योग में बैठने लगी। मैं बाल्यावस्था से ही ध्यान में कभी श्री कृष्ण तो कभी श्री नारायण को देखती थी। मेरी योग में विशेष रुचि थी, इसीलिए ईश्वरीय प्रेम की अनेक अनुभूतियां भी मैं करती रहती थी। मेरे पिताजी ईश्वरीय ज्ञान बिल्कुल पसंद नहीं करते थे और उनके द्वारा ईश्वरीय ज्ञान में चलने का विरोध किए जाने पर ब्रह्मा बाबा ने माताजी को वरदान दिया, बच्ची, एक दिन ऐसा आएगा, यह लौकिक पति तुम्हारे पांव पड़ेगा। पिताजी अज्ञानतावश ईश्वरीय महावाक्य अर्थात मुरली को भी कभी-कभी जला देते थे। जब मैं तेरह-चौदह वर्ष की थी तो Kolkata में सात दिवसीय आध्यात्मिक प्रदर्शनी लगी। उन दिनों ईश्वरीय परिवार बहुत छोटा था, इसीलिए सभी महारथी भाई बहनों ने उसमें सेवाएं प्रदान की। ब्रह्मा बाबा भी सेवा के लिए बहुत उमंग और प्रेरणाएं देते थे। तभी उनका एक पत्र आया कि जो भी इस आध्यात्मिक प्रदर्शनी में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ईश्वरीय ज्ञान समझाएगा उसे बाबा द्वारा इनाम मिलेगा। मैंने अपनी बाल भाषा में बहुत सेवा की और फिर बाबा को पत्र लिखा। ब्रह्मा बाबा ने उत्तर में मुझे उमंगों के पंख लगा दिए। ब्रह्मा बाबा ने मुझे पत्र में कहा, बच्ची, तुम तो उड़ने वाली उड़न खटोली हो। मैं उस समय तो बाबा की उस बात को समझ ना सकी, लेकिन भविष्य में जब मेरा ध्यान में जाने का पाठ प्रारंभ हुआ तब मुझे उस वरदान का रहस्य समझ में आया।
जब मेरी दसवीं की पढ़ाई पूरी हो गई तो मैंने जीवन की सच्ची सार्थकता रूहानी कमाई में ही समझी और समर्पण होने का मन बना लिया। लेकिन पिताजी की सहमति का प्रश्न बार बार मन को झकझोरता था। लेकिन माताजी ने गुलजार दादी जी के तन में अवतरित प्यारे बाबा से मेरे बारे में पूछा, बाबा, बच्ची का क्या होगा? ना इधर होती है ना उधर। shivbaba ने मुझ आत्मा का जो भविष्य बताया उससे लौकिक माँ आश्वस्त हो गई। बाबा ने कहा, बच्ची तो है ही बाबा का बना बनाया फूल, उसे सिर्फ दादी दीदी के पास छोड़ दो। अब शुरू हुई परीक्षा की घड़ी। तो हुआ यूं कि एक दिन दादी ने मुझे पंद्रह दिन के लिए ईश्वरीय सेवा अर्थ जाने के लिए पिताजी से छुट्टी ले आने का आदेश दिया। पिताजी के कट्टर स्वभाव से मैं परिचित थी, परंतु ईश्वरीय शक्ति पर भी मेरा पूरा निश्चय था। मैं इसी संकल्प के साथ घर पहुंची कि पिताजी से सहयोग लेना ही है। मेरे निस्वार्थ और दृढ़ प्रयास के आगे पिताजी का मन नम्र पड़ गया। इस प्रकार धीरे धीरे मैंने आश्रम पर रहना प्रारंभ कर दिया। एक दिन पिताजी ने बुलाकर कहा, आपको जीवन का फैसला करना पड़ेगा, या तो शादी करो या पूरी तरह आश्रम की हो जाओ। हमने दृढ़ता से उत्तर दिया कि हमें तो ईश्वरीय अर्पणम होना ही है। समर्पण के दिन पिताजी आश्रम आए। भावुक होकर आंखों में आंसू भरकर उन्होंने समर्पण पत्र पढ़ा और भोगों के कटीले रास्ते को छोड़ भगवान की ओर जाने के मेरे पवित्र संकल्प की प्रशंसा की। अब यहाँ shivbaba का दिया हुआ वरदान हुआ साकार। एक दिन माँ और पिताजी आश्रम के किसी समारोह से घर लौट रहे थे कि अचानक गिरने के कारण माँ के पाँव की हड्डी टूट गई। उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया। वह बार बार मुरली सुनने की इच्छा प्रकट करती थीं। पिताजी ने मुझे आग्रह किया कि तुम मुरली सुना कर जाओ। कुछ दिन तो मैं सेंटर से मुरली लेकर अस्पताल में माँ पिताजी के पास जाती रही, परंतु रोज रोज संभव ना हो पाने के कारण पिताजी नज़दीकी brahmakumari आश्रम से मुरली लाकर स्वयं ही माँ को सुनाने की सेवा करने लगे। इस प्रकार हमने बाबा के वरदान को फलीभूत होते देखा। एक समय पर मेरे यही पिताजी मुरली जला दिया करते थे और आज वो बिल्कुल बदल गए थे। ज्ञान की गंगा में नहाकर परमात्मा से प्रेम करने लगे थे। माँ की निरंतर तपस्या के बल से मुरली सुनाने वाले बन गए। माँ के शरीर छोड़ने के बाद पिताजी मधुबन में भी आए। बाप दादा और बड़ों की दुआओं से आज तक का यह जीवन सहज आगे बढ़ता जा रहा है और आगे भी नजरों से निहाल होते हुए हम मंजिल तक पहुंच ही जाएंगे, ऐसा मेरा दृढ़ विश्वास है। omsanti.